नमस्कार दोस्तों आप सबो का स्वागत है विहार बोड मेट्रिक परिक्षा और समाजिक विग्योन का आज हम बताने जा रहे हैं दोस्तों जैसा कि हम पहले भी बहुत सरा समाजिक विग्योन का वीडियो अपलोड कर चुके हैं और उससे बहुत सरा प्रस्ण इसमें मिल रहा है तो आप पहले का वीडियो अगर देखे होंगे तो आप इसमें बहुत सरा प्रस्ण आप पहले अंसर बता देंगे तो आईए पहला प्रस्ण आप देख रहे हैं, यह भी प्रस्ण आप कई बार वीडियो में बता चुके हैं, तो जैसा कि आप सभी जान चुके हैं, कि यह model paper बिहार बोट की दोरा जारी किया गया, कि बिल्कूल इसी तरह से पुछे जाएंगे आपको, तो आईए पहला प्रस इन में से कौन सा सही है, अगर आप सी सोचे हैं, तो बिल्कूल सही सोचे हैं, क्लोन, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसी सी को क्या करते थे, क्लोन करते थे, ओप्सन नमर सी सही है, अगला प्रस्ण है आपका, रोलेक्ट एक्ट का पारित हुआ, तो इस प्रस्ण का उत्त प्रशन फिर समझे दोस्तों जलियावाला बाग हत्याकर्ण 13 अप्रेल 1919 में हुआ था और उसी में नाइट की उपादी किस बेगती ने त्याग दिया था तो आपका आपसन है यहां पे देख रहे हैं तो इस प्रशन का उत्रों जग आपका आपका आपसन नमर सी बिल्कुल स अगला प्रशन है आपका आरिस समाडिक आपका पुर्ण सोराज की मं का प्रस्ताव कौंग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारिद हुआ पुर्ण सोराज की मंग का प्रस ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधीवेशन में पारित हुआ तो इस प्रश्न का उत्रों जग आपका ओप्शन नम्मर A बिल्कुल चाहिए 1929 में लहण अधीवेशन 1929 लहण अधीवेशन में पारित हुआ था पुर्ण सोराजकी मंग अगला प्रस्न है भारत में सुति वस्त्र की परत्थम मिल खोली गई भारत में सुति मिल की खोली गई तो इस प्रश्ण का उत्तरों जग आपका option number B, बिल्कुल सही है, मुंबई में, भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल कहां खोली गई है, मुंबई में, option number B, सही है, अगला प्रश्ण आपका, अखील भारतिय ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, इस प्रश्ण का उत्तरों जग आपका option number B, बिल्कुल सही है, लाला लश्पत राय, अगला प्रश्ण है, प्रश्ण है, हिंद चीन छेत्र में अंतिम यूद की समापती के समय अमरीकी राष्टपती कौन थे, तो इस प्रश्ण का उत्तरों जग आपका option number B, बिल्कुल सही निक्सन, हिंद चीन छेत्र में अंतिम यूद की समापती के समय अमरीकी राष्टपती कौन थे, निक्सन, option number B, बिल्कुल सही है, अगला प्रश्ण है, प्रश्ण है, विक्टर एमूल ने किसे परधान मंत्री निक्त किया था, प्रश्ण है, विक्टर एमूल ने किसे अगला प्रश्ण है, रख्ट और लोह की नीती का अवलबन किसने किया, प्रश्ण है, रख्ट और लोह की नीती का अवलबन किसने किया, तो इस प्रश्ण का उत्तर एमूल ने किसने किया, प्रश्ण है, विक्टर एमूल ने किसे परधान मंत्री निक्त किया, विक्टर ए पुछ दिया जगा प्रस्ण कि रक्त और लोग की निती किस ने अपनाई तो विश्मार्क ने अगला प्रस्ण है नई आर्थिक निती NEP कब लागू हुई तो इस प्रस्ण का उत्तरों जगा आपका 1921 इस्वी में आप्शन नमर सी सही है अगला प्रस्ण है आपका इंडियान स्टूडरी कमिशन का अन्य नम क्या है तो इस प्रस्ण का उत्तरों जगा आपका आप्शन नमर बी बिल्कुल सही है शायमन कमिशन अगला प्रस्ण है मात्मा गंधी ने किस समचार पत्र का समपाधन किया तो ओप्शन नमर B बिल्कुल सही थे आप यंग इंडिया का अगला प्रस्ण है गुट ने वर्ग ने सार पर्थम किस पुष्टक की छपाई की तो ओप्शन नमर C बिल्कुल सही है बाईवल अगला प्रस्ण है असोक का अभिले किस लिपी में है तो ब्रहामनी लिपी में है ओप्शन नमर A अगला प्रस्ण है बंगाल विभाजन कव वापस लिया गया तो ओप्शन नमर C बिल्कुल सही है बंगाल विभाजन को 1911 स्वी में वापस लिया था और बंगाल विभाजन कव लागू हुआ था 1905 स्वी में बंगाल विभाजन लागू कव वाथा 1905 में वापस कव लिया 1911 स्वी में ओप्शन नमर C सही है इस प्रस्ण का उत्तर अगला प्रस्ण है आपका रूस में कब दस्रेप्त समाप्त किया गया तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जग आपका उप्शन नमर ए बिल्कुल सही है अठारासो एकसट इसवी में अगला प्रस्ण है किस सम्मेलन में एक मही को मजदूर दिवस मनाने की निर्नाय लिया गया बिल्कुल सही है दूत्य अंतरास्टिय सम्मेलन अगला प्रस्ण आपका होची मिन की सरकार थी तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जग आपका उप्शन नमरं बिल्कुल सही है उत्री बियते नम में अगला प्रस्ण आपका War and Peace किसने लिखी तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जगा आपका Option नमर B बिल्कुल से है तो यह style ने अगला प्रस्ण है श्ववियत चंग का विघटन हुआ था श्ववियत चंग का विघटन हुआ था इस प्रस्ण का उत्तर हो जगा आपका Option नमर A बिल्कुल से है 1991 में श्ववियत चंग का विघटन का विघटन हुआ था 1991 इस भी में अगला प्रस्ण है आपका पत्नों को आजीमा वाद नम किसने दिया तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जगा अजीम उस सन अगला प्रस्ण है पाटली पुत्र नगर की अस्थापन किसने की तो आजाज सत्रुने Option नमर C सही है पाटली पुत्र की नगर की अस्थापन किसने की थी आजाज सत्रुने अगला प्रस्ण है आपका भारत में राष्टिया आय की गन्न की संस्था द्वारा की जाती है भारत में राश्टिय आय की गन्न की संस्था द्वारा की जाती है तो इस प्रश्ण का उत्तरों जाएगा आपका option number A बिल्कुल सही है केंद्रिय संखी की संगठन के द्वारा भारत में राश्टिय आय की गन्न की जाती है option number a सभी है अग्ला प्रस्ण आपका योजना आयोक का गठन कब हुआ? तो इस प्रस्ण का उतर हो जयेगा आपका option number a बिल्लकुल सही है 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन हुआ था अब योजना आयोग के अस्थावन पर निती आयोग लाया गया है और योजना आयोग का अध्यक्स को नोता है परधावन मंत्री तो चलते एक लिए प्रश्णी क्यों प्रश्ण है उत्पादन के साधन पर निजी विक्तियों का स्वामावित्व होता है तो इस प्रश्णी का उत्तर हो जगा आपका उप्सन नमर B बिल्कुल सही है पूंजी वादी अर्थ विवस्ता में उत्पादन के साधनों पर निजी विक्तियों का स्वामी कोन होता है पुझिवादी अर्थ विवस्था में पुझिवादी अर्थ विवस्था में अप्शन नमर भी सही है अगला प्रसन आपका गैस और बिजली उत्पादन की स्छेतर का अंग है गैस और बिजली उत्पादन की स्छेतर का अंग है तो दुतिय शेतर का अंग है अगला प्रशन आपका बंगला देश की मुद्रा क्या है तो डाका अगला प्रशन आपका प्रोमो यूसन का संबन्द किस देश से है तो इस प्रशन का उत्तरो जगापका उप्सन नमर C बंगला देश से है अगला प्रशन है प्रार्थिमी किरिसी साख समीती किरिसकों को किस प्रकार का रिन प्रदावन करती है तो इस प्रशन का उत्तरो जगापका इनमें सभी उप्सन नमर D सही है अगला प्रस्ण है जवहार रोजगार योजनों किस वर्ष परारम हुई तो इस प्रस्ण का उत्र जगा आपका option number C बिल्कुल सही है 1989 इस वी में option number C सही है अगला प्रस्ण है आपका मन्रेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की guarantee देती है मन्रेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की guarantee दी जाती है तो 100 दिन option number C बिल्कुल सही है 100 दिन देने की guarantee देता है अगला प्रस्ण है उप्भोक्ता संग्रक्षन के लिए कितने राज आयोग है उप भुकता संग्रिक्षन के लिए कितने राज्य आयोग है तो इस प्रश्ण का उत्तरों जगा आपका 35 राज्य ओप्सन नमर B सही है अगला प्रश्ण है प्रोम PC महन 920 किस अध्यक्ता में किस समेती का गठन किया तो इस प्रश्ण का उत्तरों जगा आपका राश्टिय आय शमीती ओप्सन नमर A सही है अगला प्रश्ण है उप भोग व्य और बचत का योग कहलाता है तो इस प्रश्ण का उत्तरों जगा आपका उप्सन नमर B बिल्कुल सही है आय अगला प्रस्ण है नीम्न में कौन आर्थिक किरिया का चक्रिये प्रभा है तो इस प्रस्ण का उत्तर जग आपका इनमें सभी उप्सन नमर डी सही है उत्पादन वे आई इनमें सभी उप्सन नमर डी सही है अगला प्रस्ण है आपका भारत में सार पर्थम राष्टिय आय का अनुमान कब लगाया गया तो इस प्रस्ण का उतर जगा आपका ओप्सन नमर B बिल्कुल सही है 18-18-182 में और किस ने लगाया था दादा भाई नो रो जी ने लगाया था भारत में सार प्रत्रम आय का अनुमान अगला प्रस्ण है निम्न में से कौन साकारिता का मुल भूत तत्व नहीं है तो इस प्रश्निक का उत्तरों जग आपका उप्शन नमर ए बिल्कुल सही है अनिवार ये सदस्यता उप्शन नमर ए सही है अगला प्रश्न आपका इनमे से कौन गैर आर्थिक अधारिस सनरचना है तो इस प्रश्निक का उत्तरों जग आपका उप्शन नमर C बिल्कुल सही अगला प्रस्ण आपका सम्विधान का चौतरवा संसोधन समंदित है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नंबर B बिल्कुत सही है नगरिये साशन ब्यवस्था में अगला प्रस्ण आपका बिहार में एक नगर निगम में अधिक्तम कितने वाड हो सकते हैं तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नंबर D बिल्कुत सही है बिहार में एक नगर निगम में कितने वाड हो सकते हैं 75 हो सकते हैं अगला प्रस्ण आपका चिपको अंदोलन समंदीत है किस से तो सुन्दरलाल बहुगुनाँ से अप्सन नमर C बिल्कुल सही है चिपको अंदोल किस समंदीत है सुन्दरलाल बहुगुनाँ से अगला प्रस्न है आपका नेपाल में सप्ता दलिये संगठन क्यों किया गया इस प्रश्निक का उत्तर होगा आपका option number A बिल्कुल सही है लोग तंत्र की अस्थापना हेतू अगला प्रश्न है बहुजन समाज पार्टी की अस्थापना किशने की इस प्रश्निक का उत्तर होगा आपका option number C बिल्कुल सही है कासी राम अगला प्रस्ण है आपका दल वदल कानून लागू होता है तो इस प्रस्ण का उत्तर जागा आपका ओप्शन नमबर अगला प्रस्ण है जारखन बिहार से कब विथक हुआ यानि जारखन बिहार से कब अलग हुआ तो 15 नवंबर 2000 को जारखन बिहार से अलग हो गया अगला प्रस्ण है आपका ओप्शन नमर ए सही था इनिमे से कौन संग्य प्रनाली की विशिष्था नहीं है अगला प्रस्ण है लोग सभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्शन नमर वी बिल्कुट सही है पंस सो त्येता अलिस अगला प्रस्ण है पूर्व में बंगला देश जाना जाता था तो पूर्वी पाकिस्तान के नम से जाना जाता है औप्शन नमर सी सही है अगला प्रस्वन है, वेंड वेस्टनडीज संग की अस्थापना हुई, तो इस प्रस्वन का उत्तर जगा आपका option number D, बिल्कुल जाहिए, इनिज सो अंठावन इस भी में वेस्टनडीज संग की अस्थापना हुई, option number D, सही है, अगला प्रस्वन है, indica के लेखक हैं इंडिका के लेख हक कोँट है तो आप सभी भी जानते है उप्जन सी बिल्कुल सही है मेगा अस्तनी अगला प्रस्थना आपका वीश्वु का सबसे बड़ा लोक तंतरिक देश कोँट है तो भारत उप्जन नमर भी सही है अगला प्रस्ण है अंग सन सू की किस देश की नागरिक है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जागा आपका उप्सन नमर C बिल्कुल सही है मयोन मार्ग अंग सन सू किस देश की नागरिक है तो मयोन मार्ग की नागरिक है अगला प्रस्ण है छेत्रवाद की भावनों का कुप परिमोन है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमर डी बिल्कुत है अलगावाद अगला प्रस्ण है भारत की पर्थम राष्टिये जल नीती कब अपनाई गई तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमर बी बिल्कुत है सितंबर उनिस्टो सतासी को अगला प्रस्ण है विश्व में सार्वधिक वन वरन वाला देश है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमर ए शही है अगला प्रस्ण है किस मिद्दा में हुमेंस की मात्रा नगने होती है यहने की कम होती है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आ अगला प्रस्ण आपका भारत का सबसे बराख खनीज तेल उत्पादक छेत्र कौन है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जागा आपका ओप्सन नमर ए बिल्कुल सहे डिग वोई ओप्सन नमर ए सही है अगला प्रस्ण है इनमे से कौन रोपन फसल है तो चाय को भी रोपा जता है रवर को भी रोपा जता है गन्मा को भी और इनमे सभी हो जाएगा ओप्सन नमर डी बिल्कुल सही है इनमे सभी अगला प्रस्ण है जीवन रेखा रेल कब चलाए गई थी तो 1991 में उप्सन नमर भी सही है अगला प्रस्ण है आपका कावर जील कहां है तो बिहार के बेगुसराय में है कामवर जिल कहा है बेगुशराय में उप्सन नमर C बिल्कुल सही है अगला प्रस्न है किस राज में सैयुक्त प्रवंध का पहला प्रस्ता पारित किया गया तो इस प्रस्निक का उत्तर हो जागा आपका पस्चिम बंगाल में उप्सन नमर A सही है अगला प्रस्ण आपका इनमे से कौन ओकर्वनिक खनीज है इनमे से कौन ओकर्वनिक खनीज है तो इस प्रश्ण कोतर जागा आपका ओप्शन नमर C बिल्कुल सही है अबड़क ओकर्वनिक खनीज है अगला प्रस्ण है भारत में किस राज में शर्वधिक मेगरुवा वन है तो मेगरुवा वन है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जगा आपका उप्सन नमर B बिल्कुल सही है पस्चिम बंगाल में पस्चिम बंगाल में उप्सन नमर B सही है अगला प्रश्ण है कौन कोईला घटियां किस्म का है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जगा आपका उप्सन नमर D बिल्कुल सही है पीट कोईला घटियां किस्म का होता है अगला प्रश्ण है भारत में चाय की किरिसी कहां शुरू हुई भारत में चाय की खेती या किरिसी कहां शुरू हुई तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जगा उ आपका option number A बिल्कुत धात्विक option number A सही है Pyrite किस परकार की खनीज है धात्विक अगला प्रस्ण है भारत का पहला परमानुशक्ति सयंत्र कौन है भारत का पहला परमानुशक्ति सयंत्र कौन है तो इस प्रस्ण का उत्र जागा तारापूर option number A, सही है, अगला प्रस्न है, कोडरमा का संब़न्द किस खनीज से है, तो इस प्रस्न का उत्र है गारोज है अवराख से, कोडरमा का संबन्द किस से है, अवराख से, option number A, सही है अगला प्रस्ण है आपका किस देश ने ओपेक की सदस्यक्ता त्याग दी किस देश ने ओपेक की सदस्यक्ता त्याग दी तो इस प्रस्ण का उप्तर हो जगा आपका उप्सन नमर डी बिल्कुत है कतर कतर ने ओपेक की सदस्यक्ता त्याग दी अगला प्रस्ण है इनमे कौन जूट का अग्रिन उत्पादक है इनमे कौन जूट का अग्रिन उत्पादक है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जगा आपका शी बंगलादेश सबसे ज्यादा जूट का उत्पादन होता है बंगलादेश में अगला प्रस्ण है अस्वन वंध किस नदी से समंदीत है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जगा आपका आप्शन नमर सी बिल्कुल से यह नील नदी से अगला प्रश्ण है आपका इनमे से कौन प्राकिर्थिक आपदा नहीं है तो आतंगवाद अतंगवाद क्या है ये मानविय अबदा है अगला प्रस्ण है विनासकारी भुकम से बिहार किस वर्ष परभावित हुआ था तो 1934 इस भी में आप्शन नमर डी सही है अगला प्रस्ण है आपका हाँ अग्ला प्रस्ण है भुसकलन से अभी प्रिया है तो भुसकलन होता है कोई भी चीज सरकन एनकी गिर जना धीली-धीली तो क्या मलवों का शिसकन, चटनों का गिरन, चटनों का शिसकन, इनमें सभी हो जाएगा, यानि कि भुस्खलन मतलब ही होता है कोई चीज, शिसकन, गिरन, तो इनमें सभी हो जाएगा, भुस्खलन, सभी हो जाएगा, आक्सक्मिक प्रवधान का प्रमुक घटक है, तो इस प्रस्ण का उत्तर ह अगला प्रस्ण है भूकाम संभावित छेत्र में भवनों की आकिर्ती होनी चाहिए तो कैसा होना चाहिए इस प्रस्ण का उत्तरों जगा आपका उप्शन नंबर बी बिल्कुल चाहिए तिरभूजाकार होना चाहिए यूरोप वासियां के लिए किस देश का साहित्य एवं घ्यान बिज्यान प्रेना का स्रोथ रहा है अफ्शन A जर्मनी अफ्शन B युनान अफ्शन C तुर्की अफ्शन D इंग्लेंड तो इस प्रस्ण का उत्तर क्या होगा आप कोमेंट में दें तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number B बिल्कुल सही है यूनान दोस्तो आप लोग इसे A, B, C, D समझेगा तो चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है इटली एवं जर्मनी बर्तमान में किस महादेश के अंतरगत आते हैं इस प्रश्ण का उत्तर कोमेंट में दीजिये इस प्रश्ण का उत्तर आपका option number C बिल्कुल सही है यूरोप यूरोप महादेश में आते हैं इटली एवं जर्मनी अगला प्रश्ण है तीन नमर प्रश्ण है रूस में जार का अर्थ होता है option A पीने का बरतन option B पानी रखने का मिट्टी का पात्र option C रूस का समराथ इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका option number D बिल्कुल सही है रूस का समराथ रूस में जार का अर्थ होता है रूस का समराथ option number D सही है अगला प्रश्ण है हिंद चीन छेत्र में कौन से देश आते हैं प्रश्ण है हिंद चीन छेत्र में कौन कौन देश आते हैं तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number C बिल्कुल सही है कामबोडिया वियते नाम लौस अगला प्रश्ण देखिए दोस्तों पमच नमर प्रश्ण है बल्लब भाई पटेल को सरदार की उपादी किस किसन अंदोलन के दोरन दी गई उप्शन A बारदोली उप्शन B अहमदाबाद उप्शन C खेरा उप्शन D चमपारन तो इस प्रश्ण का उत्र जाएगा आपका उप्शन नमर A बिल्कुल से यानि को वारदोली अगला प्रश्ण है जन संख्या का घनेत्व सबसे अधिक कह होता है प्रश्ण जन संख्या का घनेत्व सबसे अधिक कह होता है उप्शन A ग्राम, उप्शन B कश्वा, उप्शन C नगर, उप्शन D महन नगर तो इस प्रश्ण का उत्र जाएगा आपका उप्शन नमर घोयने D महन नगर में जन संख्या का घनत पर सबसे अधिक का होता है मान नगर में option number D बिल्कुल चाहिए है अगला प्रस्ण है भारत के लिए पहला factory act किस वर्ष पारित हुआ भारत के लिए पहला factory act किस वर्ष पारित हुआ option A 838, option B 1908, option C 881, option D 1911 जली comment में answer देज़े दोस्तो तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number C बिल्कुल चाहिए 1881 में अगला प्रस्ण है गिर्मिटिया मजदूर ब्याहर के किस छेतर से भेजे जाते हैं option A पुर्वी छेतर, option B उत्री छेतर, option D दक्षिनी छेतर, option sorry, option C दक्षिनी छेतर, option D पच्षमी छेतर प्रश्ण का उत्तर बोलिए क्या होगा तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number D पच्षमी छेतर से, गिर्मिटिया मजदूर ब्याहर के किस छेतर से भेजे जाते हैं पच्षमी छेतर से, अगला प्रस्ण है वर्निक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए किस पत्र में रातो रात अपनी भासा बदल दी option A हरीजन, option B भारत मित्र, option C अमरिता बजार पत्रिका, option D हिंदुस्तन रिव्यू तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा, option number C, option number C, अमरिता बजार पत्रिका ने अपनी भासा को रातो रात बदल दिया था अमरिता बजार पत्रिका ने अगला प्रस्ण है पुर्ण स्वराज की मंग का प्रस्ताब कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ option A, लहोर अधिवेशन, option B, लखनौ अधिवेशन, option C, गया अधिवेशन, option D, मुंबई अधिवेशन इस प्रस्ण का उत्तर क्या होगा, कॉमेंट बोस में जल्दी दीजा दुस्तो तो इस प्रस्ण का उत्तर होजागा आपका option नमबर A, यानि को बिल्कुल सही है लहोर अधिवेशन, 1929 में अगला प्रस्ण है, लहोर अधिवेशन में पूर्ण सोराज की मंग की गई थी अगला प्रस्ण है, भारत के किस अस्थान पर पहला प्रमानु उर्जा के अंद्र अस्थापित किया गया था option A, कलपक्कम, option B, नोरा, option C, रना प्रताप सागर, option D, तरापूर तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा, आपका option नमर, D, बिल्कुल से यह तरापूर अगला प्रस्ण है, प्राकिर्तिक गैस किस खनीज के साथ पाया जाता है 12 प्रस्ण है, प्राकिर्तिक गैस किस खनीज के साथ पाया जाता है तो इस प्रशन का उत्तर जागा option नमबर B बिल्कुल सही petrol याm जिसने B अपिर लगाए थे बिल्कुल सही होगया petroleum अगला प्रशन है उर्जा का गैर प्रप्रारिक श्रोत है उर्जा का गैर प्रप्रारिक श्रोत है option A क्वैला अप्शन B विद्धूत अप्शन C पेट्रोलियाः अप्शन D बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है अगला प्रस्न है बोपाल सहधिरित में किस गैस का रिस्वा हुआ था तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका उप्शन नमर सी बिल्कुल से है मिथाइल आइसो सैनाइट अगला प्रश्ण है संजय गांदी जैविक उद्धान किस नगर में सोरी जोस्तो प्रश्ण और एक छुड़ गया पंदरन प्रश्ण देखिए पंदरन प्रश्ण है फाल्ट विशेश आर्थिक छेत्र कहां इस्तित है तो पंदरन नमर का प्रश्ण हो जाएगा आपका पस्चिम बंगाल में आप्शन नमर बी सोलन प्रश्ण देखिए सोलन नमर प्रश्ण है संजय गंदी जैविक उद्धान किस नगर में है तो आपका उप्शन दोस्तों हम दिखा रहे है देखिए उप्शन आपको दिखाए दिया होगा उप्शन है ए राजगीर उप्शन बी बोद गया उप्शन सी विहार सरीप उप्शन डी पठना संजय गंदी जैविक उद्धान किस नगर में इस्ति था है तो संजय गंदी जैविक उद्धान नगर में इस्ति था है पठना नगर में उप्शन नमर डी सही है अगला प्रस्ण है सत्रन नवर प्रस्ण है दोस्तों मंदार हील किस जीले में इस्तितृ है ईस प्रस्ण का उत्तर हो जागा आपका ओप्शन नम्मर सी बिल्कुल सही है बाका अगला प्रस्ण है उच्वाच प्रदर्शन के लिए हैयूर विधी का विकास करने वाला किसने क्या था तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका अगला प्रस्ण 19 नमबर अगला प्रस्ण उच्वाच सहा राम नगर का विकास हुआ था कब अप्शन A मध्य यूग में प्राचिन यूग में बर्तमोन यूग में उप्शन द आधुनिक समय में तो सासारम नगर का विकास वा था option A मध्य यूग में बिहार बोर्ड मैट्रिक परिक्षा के लिए समाजिक विज्ञान में इस तरह का प्रस्ण पूछे जाते हैं दोस्तों आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखे और हाँ अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कियें तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों में सेर जरूर करें ताकि मेरा मनोवल बढ़े आओर तो चलते हैं अगले प्रस्ण के ओर यह सबी प्रस्ण बहुत अच्छे अच्छे प्रस्ण है दोस्तों प्रसंदे देखे 20 नमबर सिमेंट उद्योक कासब से प्रमुक कच्चा माल क्या है? 20 नमबर का उंसर क्या होगा जली कोमेंट में दीज़े दोस्तो तो इस प्रसंदे का उत्तर हो जाएगा आपका उप्षा नमबर A बिलकुल सही हे आपका चुना पत्थर सिमेंट उद्योग का सबसे प्रमुक कच्चा माल क्या है चूना पत्थर वो यनि ए अगला प्रस्ण है भारत में राष्टिय अस्तर पर पंचाइती राज की अस्थापना कब हुई तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका आप्सन नमर ए बिलकुल सही है 1969 इस भी में अगर दोस्तों पुछ दिया जाए कि भारत में राष्टिय अस्तर पर पंचाइती राज की शुरुआत किस राज से हुआ तो राजस्थान किस जगह से हुआ तो नागोर जीले से हुआ था दो अक्टूबर 1969 को लागू किया गया भारत में पंचायती राज बेवस्था ओप्सन नमर ए बिल्कुल सही है अगरा प्रस्ण है बाईश नमर बिहार में पंचायती राज का सोरूप है बिहार में पंचायती राज का सोरूप है तो 22 नमर का उंतर हो जाएगा इन में सभी ग्राम पंचायत, पंचायत समिती, जिला परिसद तो ब्यार में पंचायती, राज का सुरूप कैसा है, पंचायत कैसा बना हुआ है तो ग्राम पंचायत है, पंचायत समिती है और जिला परिसद है इनमें सभी ओप्षन नम्मर D बिल्कुल सही है इनमें सभी हो जाएगा अगला प्रस्ण है इंडिका पुष्टक के लेखा कौन है इंडिका पुष्टक के लेखा कौन है तो 23 नम्मर का अंतर हो जाएगा आपका ओप्षन नम्मर A बिल्कुल सही है मेगा अस्थनीज अगला प्रस्ण है भारत में सार पर्थम नगर निगम की अस्थापनों की गई भारत में सार पर्थम नगर निगम की अस्थापनों की गई कहां चन्नई में मुंबई में कुलकतों में दिल्ली में तो इस प्रस्ण का उत्रो जग आपका option number A बिल्कुत से चन्नही यानि मद्रास भारत में सार पर्थम नगर निवम के अस्थापन क्या गया था चन्नही में अगला प्रस्न है 25 नमर संग सरकार का उधारन है संग सरकार का उधारन है अमरिका, चीन, ब्रिटेन, कोई नहीं तो संग सरकार का उधारन हो जाएगा आपका option number A, बिल्कुत सही है अमरिका संग सरकार का उधारन है अमरिका अगला प्रस्न है चिपको अंदावलन का प्रार्यम किस राज से हुआ चिपको अंदावलन का प्रार्यम किस राज से हुआ तो 26 नमर का उत्तर क्या होगा option है बिहार option B मर्दि परदेश option C उत्तर परदेश option D उत्राखंड तो चिप को अंदावलन जो हुआ था दोस्तो हुआ हुआ था उत्राखंड में option नमर D सही है अगला प्रस्ण है नर्मदा बचाओ अंदावलन समंदित है नर्मदा बचाओ अंदावलन समंदित है पडियावरन से शिक्षा से भ्रमन से या उर्वरक्त से तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option नमर A निक को पडियावरन से नर्मदा बचाओ अंदावलन किसे समंदित है पडियावरन से अगला प्रस्ण है सुचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ सुचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ ओप्शन A. दोयर 4 में ओप्शन B. दोयर 5 में ओप्शन C. दोयर 6 में ओप्शन D. दोयर 7 में तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका सुचना का अधिकार कानून लागू हुआ 2005 में आप्सन नमबर भी सही है प्रस्ण है बिहार में संपुर्ण क्रांती का नित्वर किसने किया बिहार में संपुर्ण क्रांती का नित्वर किसने किया तो दोस्तों आपको आपको अंसर यनि ओप्षन दिखाई देता होगा ओप्षन है साफ हो जा हम ओप्षन है A. नमर मेरा जी दसाई B. नितिश कुमार C. इंद्रागांदी D. जैप्रकास नरायन बिहार में संपुर्ण क्रांती कानेतवर किस ने किया तो जैप्रकास नरायन ने ओप्षन नमर D. जैप्रकास नरायन ने बिहार में संपुर्ण क्रांती का नेतवर किया था जैप्रकास नरायन ने अगरा प्रस्ण देखिए प्रस्ण है नीमन को प्रार्थमिक छेत्र कहा जाता है नीमन मतलब नीचे आपका दिया गया है सेवा छेत्र, मचली पालन, और दियोगी छेत्र ये कोई नहीं तो नीमन में प्रार्थमिक छेत्र किसे कहा गया है तो प्रार्थमिक छेत्र आज सभी जानते हों क्रिसी को कहा जाता है और उसी के अंतरगात आजाता आपका मचली पालन तो आपका जाएगा मचली पालन और सेवा छेतर कौन से छेतर में आते हैं जली जली कोमेंट करें दोस्तों इसका अंसर सेवा छेतर किस छेतर में आते हैं तो तीरतिय छेतर में सेवा छेत्र तीरतिये छेत्र में आते हैं और अध्योगिक छेत्र किस में आते हैं दुतिये छेत्र में अध्योगिक छेत्र दुतिये छेत्र में देखें सुरू से बोल देते हैं तीरो याद रखेगा प्रार्थमिक छेत्र में आता है मचली पालन किरीशी और पसुपालन ये तीनों जो है कि प्रार्त्मिक छित्र है और सिवाच्षेत्र सिवाच्षेत्र जैसे हो गया आपका सरकारी हॉस्पिटल रेलगारी सरकारी बस मंदिर पंचायद भवन ये सब ही जो है कि आपका सेवा छेत्र के अंतरगत आता है जैसे रेलगारी हो गया सरकार रहां स्पीट्र हो गया ये सबी सेवा के छेत्र से आता है और इसी से सरकार को भी ज़्यादा आमधनी होता है तो चलते हैं अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है मुख्य मंत्री परदावन मंत्री राजपाल या अर्शास्त्री इस प्रशनिक का उत्तर हो जाएगा आपका आपसे नम्मर खो यानि परदावन मंत्री होता है योजन आयोग का अध्यक्ष लेकिन योजन आयोग अब क्या कर दिया गया हटा दिया गया इसके स्थान पर क्या लाया गया है नीती आयोग लाया गया है योजन आयोग के स्थान पर कौन सा आयोग लाया गया नीती आयोग अब इसे हटा दिया गया है तो चलते हैं अगले प् उप्षन B 10 अप्रेल से 31 मार्च तक उप्षन C 15 अप्रेल से 31 मार्च तक उप्षन D 20 अप्रेल से 31 मार्च तक तो इस प्रशन का उत्तर हो जाएगा आपका उप्षन नम्मर A बिल्कुल सही है एक अप्रेल से 31 मार्च तक भारत में बित्य वर्ष होता है एक अप्रेल से 31 मार्च तक उप्षन नम्मर को यानि A सही है अगला प्रस्ण है ददा भाई नौरोजी ने सार प्रत्थम राष्टिय आय का अनुमोन कव लगाया था अप्षन A आठासो आरसाट इसवी आप्षन नम्मर अ यानि को बिल्कुल सही है अठासो आरसाट इसवी में ददा भाई नौरोजी ने सार प्रत्थम राष्टिय आय का अनुमोन लगाया था अगला प्रस्ण है मुद्रा के कारी है क्या है मुद्रा के कारी क्या है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका जल्दी बता ये कोमेंट में क्या होगा मुद्रा के कारी क्या है मापन संचै भुगतावन इन में सभी तो इस प्रश्ण का उत्तर जाएगा इन में सभी अगला प्रश्ण है 35 नमबर भारत की बित्तिय राजधानी की सर को कहा गया है बिल्कुल चाहिए है जिस ने कॉमेंट किये बिल्कुल चाहिए भारत की बित्तिय राजधानी की सर को कहा गया है तो मुंबई को कहा गया है अगला प्रश्ण है कौन बिमारू राजज नहीं है बिहार करनाटक उरिसा मद्य परदेश तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका करनाटक बिमारू राजज नहीं है बिहार बिमारू राजज है उरिसा बिमारू राजज है मद्य परदेश बिमारू राजज है ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा यानि खो कि ये करनाटक बिमारू राजज नहीं है अगला प्रस्ण है इन में से कौन बहुराष्टिय कमपनी नहीं है सैतिस का ओप्सन नम्मर डी बिल्कुल से है संतोस अगला प्रस्ण है भारत में उपभोक्ता संग्रक्षन अधिनियम की गोशनों कब हुई भारत में उपभोक्ता संग्रक्षन अधिनियम की गोशनों कब हुई आरतिस नमर का प्रस्ण का उत्तर क्या होगा कोमेंट में बताएं दूस्तों तो भारत में उपभोक्ता संग्रक्षन अधिनियम की गोशनों 1986 भी हुआ था अगला प्रस्ण है महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है अप्शन ए भुकम, अप्शन बी चक्रवाथ, अप्शन सी सुनामी, अप्शन डी कोई नहीं तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका सुनामी अप्शन सी बिल्कुल सही है महासागर के तली पर होने वाला कंपन को किस नाम से जाना जाता है सुनामी के नाम से जाना जाता है अगला प्रस्ण है आपका 40 नमबर लास्ट प्रस्ण है मलवे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है मलवे के नीचे यहने भूकम हो गया और सायद उसके अंदर जो भी बिक्ती या आदमी दवा गया है तो कौन सा यसा यंत्र है जिससे की पता लगाया जता है मलवे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ले जाती है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका ओप्सन नमबर बी बिल्कुल सही है इनफरोड केमरा तो दोस्तों आप अगर यहां तक पहुचे हैं तो लाइक और कोमेंट जरूर करें कि कैसा लगा और अपने दोस्तों में सेर करें और हाँ अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो भी तुरूटी जो भी जहां भी दिक्कत हो दोस्तों आप कॉमेंट करके पूछ सकते हैं जहन जय भारत